Values in kilojoules per mole of group 13 elements are as below. ये सारे ग्रुप 13 के एलिमेंट्स हैं, बोरोन, एल्यूमिनियम, गैलियम, इंडियम और थैलियम, और इनकी जो फर्स्ट ionization एंथैल्पीज़ हैं वो यहाँ पे हमें दी हुई हैं। क्वेश्चन ये है कि how would you explain this deviation from the general trend. पहले थोड़ा सा इसको देखें तो बोरोन की 801 है, इससे कम है थैलियम की, यहाँ पे है, थैलियम से कम है गैलियम की, गैलियम से कम है एल्यूमिनियम की, और उसके बाद इंडियम आता है। ये जो ऑर्डर हम देख रहे हैं ये कोई स्पेसिफिक ऑर्डर तो है नहीं, ये टोटली रैंडम ऑर्डर है। वो इसका यही क्वेश्चन है कि ये जो डेविएशन है कम से कम कोई ऑर्डर तो हो, कि ये जो डेविएशन है फ्रॉम द जनरल ट्रेंड्स का कारण क्या है, वो ये पूछ रहा है। तो इसके लिए अब हम करते हैं, सबसे पहले तो हम इसको लिखेंगे ऐसे कि हम जो एक्सपेक्टेड ऑर्डर है कम से कम उसको लिख लें कि एक्सपेक्ट क्या कर रहे हैं। एक्सपेक्ट इसमें हम यही करेंगे कि अगर हम किसी ग्रुप में टॉप टू बॉटम जाते हैं तो हमें पता होता है कि जब हम टॉप टू बॉटम जा रहे हैं तो एटॉमिक साइज़ जो है वो बड़ा बड़ा चला जाता है, एटम बड़ा होता चला जा रहा है। ये हम अगर एटम बड़ा होता चला जा रहा है तो हम ये कहेंगे कि जो उसका आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन है वो उतना न्यूक्लियस से दूर हो रहा है और वो लूजली बाउंड है, इस वजह से हम उसको ईजिली हटा सकते हैं। तो हम ये मोटे तौर पे कह सकते हैं कि जैसे आप टॉप टू बॉटम जाते हैं आपकी जो ionization enthalpy है वो कम होती चली जानी चाहिए। जो लूजली बाउंड इलेक्ट्रॉन है, लास्ट वाला इलेक्ट्रॉन लूजली बाउंड है, तो उसको हटाने के लिए एनर्जी कम चाहिए, तो कम होती चली जाएगी। तो टॉप से बॉटम आते आपकी जो ionization enthalpy है वो कम होती चली जानी चाहिए। तो हम ऑर्डर ये एक्सपेक्ट करते कि बोरोन की सबसे ज़्यादा होती, फिर एल्यूमिनियम की होती, फिर गैलियम की, फिर इंडियम की और फिर थैलियम की होती। लेकिन पाया क्या गया है, पाया कुछ और ही गया है। पाया ये बिल्कुल रैंडम ऑर्डर पाया गया है, बोरोन के बाद थैलियम, थैलियम के बाद गैलियम, गैलियम के बाद एल्यूमिनियम, फिर इंडियम। इसका कोई पैटर्न ही नहीं है। तो इसका पैटर्न है तो नहीं है, लेकिन इसका मैं एक्सप्लेनेशन आपको दूंगा तो आप समझ जाओगे एकदम और आप खुद ही कहोगे कि ये है बिल्कुल सही। तो ionization enthalpy की जब भी मैंने बात करी है अपने पिछले दो तीन वीडियोस भी देखिएगा, ये एक बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है और ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है भी इस मसले में कि जब भी हम ionization enthalpy की बात करते हैं इसका एक्सप्लेनेशन सिर्फ एक ही तरीके से होता है। तरीका क्या है कि आप जो भी एलिमेंट्स का डिस्कशन कर रहे हैं उन सारे एलिमेंट्स की electronic configuration S P D F वाली फॉर्म में लिख लें, ऑर्बिटल लेवल पे उसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख लें, वहीं से आंसर मिलता है और एकदम मिल जाता है और हमेशा मिला भी है। तो चलिए इस पर्टिकुलर केस में भी यही करके देखें कि क्या ये उल्टा सीधा स्टोरी हम एक्सप्लेन कर पाएंगे। तो देखिए कैसे होता है, मज़ा आएगा आपको। Write the electronic configuration of each. सबसे पहले लिखिए बोरोन की। बोरोन की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ये helium two S two two P one होती है। ये आप खुद ही इसको लिख लेना क्योंकि यहाँ मुद्दा अब कॉन्फ़िगरेशन समझाने का नहीं है, मैं कुछ और समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो ये मैं इसको मान लेता हूँ कि ये आपको ये पता है कि ये कैसे आई।
So helium two S two two P one, अकेले बोरोन से तो बात बननी नहीं है, इसका अगला भी लिख लीजिए, एल्यूमिनियम लिख लिया। एल्यूमिनियम की है neon three S two three P one, ये इसका पी इलेक्ट्रॉन हटेगा, इसका थ्री पी इलेक्ट्रॉन हटेगा। अब यहाँ पे आप इसको थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा, बोरोन जो है इसका एटॉमिक नंबर कितना होता है पाँच, और एल्यूमिनियम का होता है तेरह। ठीक बात, पाँच से तेरह आते आते आठ प्रोटॉन बढ़ गए, बढ़ गए आठ प्रोटॉन। आठ प्रोटॉन बढ़ने से क्या होगा कि हम एक्सपेक्ट करेंगे कि उसका जो आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन है तो वो बहुत स्ट्रांगली बाउंड है, ये हम एक्सपेक्ट करेंगे और गलत भी नहीं कर रहे। लेकिन यहाँ फैक्टर एक और खड़ा हो जाता है, वो फैक्टर को देखिएगा कि इसका जो पी वाला इलेक्ट्रॉन है उसकी शील्डिंग कौन कर रहा है, पहले एस टू कर रहा है, फिर पूरा का पूरा नियॉन की शेल कर रही है, जो नियॉन की पूरी की पूरी configuration one S two, two S two, two P six, वो ज़बरदस्त शील्डिंग हो रही है, पूरी भरी हुई कॉन्फ़िगरेशन तो सबसे ज़्यादा शील्ड करती है। ये भी बात याद रखिएगा कि पूरी भरी हुई अगर शेल्स हैं उनकी शील्डिंग बहुत ज़बरदस्त होती है। तो नियॉन और फिर ये थ्री एस, इसकी शील्डिंग ये कर रहा है, इसके टू पी की शील्डिंग कौन कर रहा है, हीलियम जो छोटा है वैसे भी, और फिर ये टू एस तो इसकी भी कर रहा है। यानी कि एस और एस तो चलिए मान लीजिए एक जैसी बात है, इसको तो मैं कैंसिल कर सकता हूँ, लेकिन यहाँ पे हीलियम और नियॉन का फ़र्क है, तो aluminium is shielded more strongly, aluminium is shielded more strongly by the inner shells. ठीक होगी बात। इस शील्डिंग की वजह से क्या होगा कि ये जो पी वन इलेक्ट्रॉन है ये लूजली बाउंड होगा, ये लूजली बाउंड होगा और ये इजीली डिसलॉज हो जाएगा। तो इसका मतलब क्या सीधे सीधे निकला कि एल्यूमिनियम की जो ionization enthalpy है वो कम होनी चाहिए बोरोन के मुकाबले। तो ऑर्डर में ये ऑर्डर है जो एक्चुअल ऑर्डर है, तो इसमें देखिए बोरोन पहले आता है और एल्यूमिनियम बाद में ही आ रहा है। बीच वालों की बात जब आएगी मैं करूँगा। बोरोन और एल्यूमिनियम ये दोनों इस ऑर्डर में सही हैं, बोरोन बड़ा है एल्यूमिनियम छोटा है, सही होगी बात। अब हम चलते हैं अपने अगले से, कर मैं सभी एक्सप्लेन दूंगा। अब चलिए अगले की बात करते हैं। अगले वाला कौन सा है आपका, उसके बाद गैलियम है, ये गैलियम है। गैलियम का कॉन्फ़िगरेशन आर्गन के बाद बनता है, argon four S two three D ten four P one. इसका जो एटॉमिक नंबर होता है वो होता है थर्टी वन, इसका थर्टीन और उसका मैंने फाइव बताया था। देखिए एक बात ऑब्जर्व करिए, पहले पहले तो ये थर्टी वन देख लीजिए, थर्टी वन जो है इसका अगर मैं करूँगा ऑफ बाउ से तो वो argon four S two three D ten four P one आता है। अब आप ये देखिए थर्टीन से थर्टी वन आते आते बहुत सारे इलेक्ट्रॉन बढ़ गए हैं, इलेक्ट्रॉनिक चार्ज बढ़ा है। इलेक्ट्रॉनिक चार्ज बढ़ने से क्या होगा कि लास्ट वाला जो इलेक्ट्रॉन है, इसका फोर पी इलेक्ट्रॉन है, वो मोर टाइटली बाउंड एक्सपेक्ट किया जा सकता है और होगा भी, हम इनकार नहीं करते, it will be tightly bound also. लेकिन यहाँ पे शील्डिंग का इफेक्ट है उसको एक बार ऑब्जर्व करने की ज़रूरत है।
अगर ये शील्डिंग स्ट्रांग हुई, अगर ये शील्डिंग स्ट्रांग हुई तो तो हम सीधा ही कह देंगे कि ये लूजली बाउंड है, और लूजली बाउंड होने की वजह से वही लॉजिक लगा करके हम कहेंगे कि गैलियम भाई ये ये इसकी ionization enthalpy कम है। लेकिन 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 ये जो डी इलेक्ट्रॉन है ना बीच वाले, ये जो बीच वाले डी इलेक्ट्रॉन हैं, ये शील्डिंग इतनी अच्छी नहीं करते। शील्डिंग सबसे ज़बरदस्त करता है एस, उससे थोड़ी कम करता है पी, उससे कम करता है डी और सबसे कम करता है एफ। ये जो बीच वाले डी है ना, ये इतनी शील्डिंग नहीं कर पाते। वो शील्डिंग नहीं कर पाते तो जो शील्डिंग का इफेक्ट है वो धीमा पड़ जाता है। शील्डिंग का इफेक्ट धीमा पड़ने की वजह से ये जो बढ़ा हुआ न्यूक्लियर चार्ज है वो एटम के लास्ट इलेक्ट्रॉन को ज़्यादा स्ट्रांगली बाइंड कर लेता है, ज़बरदस्त बाइंड कर लेता है, और इतना बाइंड कर लेता है कि गैलियम का जो गैलियम का जो ionization enthalpy है वो एल्यूमिनियम से ज़्यादा हो जाता है। तो ये अब आप इस ऑर्डर को देखिए, गैलियम एल्यूमिनियम के पहले पड़ा हुआ है, बोरोन के बाद एल्यूमिनियम आ गया था, एल्यूमिनियम के पहले गैलियम आएगा। ये स्टोरी सिर्फ ये लिंक की वजह से जो कमज़ोर है। ये बात होगी क्लियर। यहाँ पे आप एक बात और समझ लो साथ में, वो ये है कि गैलियम का जो एटम होता है ना, जो एटम, इसका रेडियस हम एक्सपेक्ट करते हैं एल्यूमिनियम से बड़ा होना, वही ग्रुप वाला फॉर्मूला कि ऊपर से नीचे जाते आते एटम बड़ा होता जाता है। लेकिन भाई साहब जब आप एल्यूमिनियम से गैलियम तक आते हो, गैलियम का जो रेडियस होता है वो छोटा होता है, वो छोटा पाया गया है, वो छोटा पाया गया है सिर्फ इस थ्री डी की वजह से। ये आपको मैं उस चैप्टर में बताऊंगा अभी जहाँ पे हम पी ब्लॉक की बात करेंगे ना, ये वहाँ आपको क्लियर भी हो जाएगा। लेकिन यहाँ फ़िलहाल ये आपके लिए अभी बहुत इंटरेस्टिंग बात होगी कि ये थ्री डी का एक्चुअल स्टोरी बड़ी अलग होती है। चलूँ आगे, तो गैलियम आ गया आपका एल्यूमिनियम से पहले, तो मैंने तीन क्लियर कर दिए, एक दो और तीन। गैलियम के बाद हम चलते हैं इंडियम पे। इंडियम का क्रिप्टॉन से बनता है five S two four D ten five P one. यहाँ यहाँ चार्ज बढ़ा, न्यूक्लियर चार्ज बढ़ा, एक फैक्टर। दूसरा देखें कि ये जो शील्डिंग वाली स्टोरी है ना, यहाँ पे शील्डिंग वाली स्टोरी, इसमें शील्डिंग ज़बरदस्त हो गई है क्योंकि डी का डी रहा, एस का एस रहा, बाकी क्रिप्टन तो बढ़ा। यहाँ शील्डिंग एक्चुअली बड़ी है, शील्डिंग एक्चुअली बड़ी है क्योंकि वहाँ भी डी कर रहा था, यहाँ भी डी कर रहा है, वहाँ भी एस कर रहा था, यहाँ भी एस कर रहा है। लेकिन ये आर्गन क्रिप्टन में फ़र्क आ गया, ये क्रिप्टन ज़्यादा शील्डिंग कर रहा है, बड़ा बड़ा इसकी डेफिनेटली कॉन्फ़िगरेशन बड़ी है। इसका मतलब जो इंडियम है उसका गैलियम से कम होना चाहिए, इंडियम का ionization enthalpy गैलियम से कम होना चाहिए। तो अगर मैं इस पे आऊँ, सबसे पहले ये कहा था बोरोन, एल्यूमिनियम, फिर गैलियम इधर प्लेस किया था, अब इंडियम एंड में आ रहा है। इंडियम गैलियम के बाद, लेकिन इंडियम एल्यूमिनियम के बाद भी आता है क्योंकि एल्यूमिनियम तो टॉप में ऑलरेडी इसके मुकाबले तो कम से कम स्ट्रांग ही होगा ना वो। तो ये वाली स्टोरी अब गैलियम, एल्यूमिनियम और इंडियम का ऑर्डर आपका यहाँ से क्लियर हो गया होगा।
तो बेसिकली थ्री डी का इफेक्ट एल्यूमिनियम से यहाँ तक तो आया, लेकिन आगे इफेक्ट नहीं आया और वो ट्रेंड वैसे ही हो गया जैसा हम एक्सपेक्ट करते थे। Gallium is more than indium, और गैलियम का जो ये एटम होता है वो इंडियम से छोटा होता है for the same reason, indium बढ़ेगा। चलो आगे, अब आ गया हमारा लास्ट बात थैलियम। थैलियम की कॉन्फ़िगरेशन लिखिए, जीनॉन आ गया six S two, four F, five D, six P. यहाँ एटॉमिक चार्ज बढ़ा, उसने सिक्स पी वन को अपनी तरफ खींचा, लेकिन ये जो एफ और डी बीच में आ गए हैं ना, ये वाले, ये वीक हैं, ये शील्डिंग इतनी अच्छी नहीं करते। उस वजह से क्या होगा कि यहाँ पे शील्डिंग का इफेक्ट इतना नहीं आएगा, शील्डिंग का इफेक्ट इतना नहीं आता, और ये इतना चार्ज बढ़ चुका है यहाँ पे, इसका 81 है जेड, 81 जेड है इसका, इसका कितना बताया था मैंने 31, इसका 13, कितना, कितना जेड बढ़ गया इसका, इसका जेड इतना बढ़ जाता है, प्रोटॉन में इतना पॉजिटिव चार्ज आ चुका होता है कि, और ये वाली शील्डिंग इतनी कम हो चुकी होती है कि ओवरऑल इफेक्ट होता है कि जो थैलियम होता है इसका आयोनाइजेशन एंथैल्पी सबसे ज़्यादा बहुत ज़्यादा हो जाता है, वो इसको पी वन को बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करता है। दो कारण, एक तो बढ़ा हुआ न्यूक्लियर चार्ज, दूसरा वीकन हुई shielding due to F and D. ये मैंने लैंग्वेज तो आपको एक कॉमन मैन की लैंग्वेज में समझा दिया है, ये आप मेरे इसमें लिंक पे चला जाना डिस्क्रिप्शन में, वहाँ लिंक है, क्लिक करना, वहाँ इंग्लिश है, बड़ी ब्रीफ सी इंग्लिश लिखी हुई है, वो वैसे समझ नहीं आएगी पर वीडियो देख के वो समझ आ जाएगी आपको, इसलिए मैं थोड़ा डिटेल में इसको नॉर्मल लैंग्वेज में बोल रहा हूँ। अच्छा, तो ये थैलियम का जो है आयनाइजेशन एंथैल्पी ज़्यादा हो जाता है, और ये इनफैक्ट इतना ज़्यादा हो जाता है कि वो गैलियम एल्यूमिनियम से भी ज़्यादा हो जाता है, लेकिन बोरोन से कम रहता है। तो ये ऑर्डर इसलिए ये एक्सप्लेन करता है। देखिए बोरोन से मैं एल्यूमिनियम गया था, एल्यूमिनियम से गैलियम एक्सप्लेन किया, गैलियम से इंडियम एक्सप्लेन किया, अब थैलियम के बाद थैलियम में एफ और डी की बारी आ गई, और थैलियम में इनफैक्ट आयनाइजेशन एंथैल्पी इतनी ज़्यादा हो जाती है कि वो जस्ट बोरोन के बाद ही प्लेस होती है, प्रैक्टिकली जो ऑब्जर्व किया गया है। इस तरह से ये सारी स्टोरी है, ये आप इसको सारा देख लीजिएगा। Thank you.